वीडियो में स्वागत है तो यहां पर एक्सल एक्सपीरियंस रोम हमारे रेडमी नोट 7 के लिए फाइनली रिलीज हो गया है और मैं इसको कुछ दिनों से यूज कर रहा हूं टेस्ट कर रहा हूं कि किस तरीके से आपको देखने के लिए मिलती है तो यहां पर आज मैं आपक तक तो देखना ही पड़ेगा वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले यार प्लीज एक चीज जरूर कर देना नीचे जो आपने सास्क्राइब बड़न दिखा होगा रेड कलर कर ना उसको दबा देना ताकि उसका कलर रेड से चेंज हो जाए ठीक है अगर आपने अल्रीड दबा दिया है तो आपका कलर अल्रीड चेंज होगा तो उसको कोई जरुवत नहीं है दुबारा दबाने की तो यहां पर सबसे पहले आपको दिखा दूँ तो यहां पर लेटेस्ट वर्जन मैं यूज कर रहा हूं जो कि अभी और ओफिशल वर्जन है यहां पर यह दिखा दूँगा तो यहां पर सबसे पहले देख लेते हैं तो इस तरीके मैन आपको देखने को मिल जाएगा जो कि प्टिक्सर पूर पिक्सल इवाइस की années आपको देखने को मिल जाता है थोड़ा जो की सी ब्राइटनेस की कम कर देता हो ताकि आपको यहां पर लिखाई नहीं मिलते हैं क्योंकि फीचर ज्यादा नहीं है पिक्सल में और आपको पूर पिक्सल का एक्स्पीरेंस देती है तो यह चीज काफी अच्छी ज्यादा लगती है यहां पर देख सकते हो सारा यहां पर आपको फोर जी वोल्टी भी वर्क करता हूं मिलेगा उस पर कोई दिक्कत नहीं है हॉट्सपॉट वीपियन वगेरा सब मिल जाता है ब्लुटूथ आपको एप परमिशन और बैटरी बिल देखने को मिल जाती है तो बैटरी पर मैं थोड़ी देर बाद आता हूं आपको पूरा देख सकते हो जो की वर्क करती है काफी अच्छे से यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कि अध्यप्टिव बाइटनेस भी वर्क करती हूँ आपको मिल जाती है उसके लावा यहां पर लाइफ डिस्प्ले वाल पेपर रोटेशन और यहां पर नौज ब्री हेवियर का कर Stories अगर आप यहां पर चाहती हो तो नौज भी आपका यहां पर आपको बंद कर देता हूँ और इस तरीके से आपको यहां पर देखने को मिल जाता है इसक्रीEn sever full-screen app का भी option मिल जाता है यानि आपको कॉन-sa app यहाँ पे notch में चलाना है कौन-sa notch में नहीं तो उसका भी option मिल जाएगा तो अब इसको अनेबल कर दो पुड वी आपका यहाँp lotसु पी आपको मिल जायगा pocket detection टैप to suggest, tap to wake, tap to sleep आपको मिल जाएगा डिवाक समय को पर की तरह दिन अभी आपको डेखने को मिल जाता है तो जिस तरीके से आप यहां पर फीन लगाना चाहों जैसे कि अभी मैंने बदाइब लगा सकते हो लाइट लगानी है तो वह वह भी आपको काफी अच्छे से यहां पर वह करता हूं जाएगा तो यहां पर डिवाइस के को भी चेंज कर देते हैं अपने लाइट थीम में उसके लाब यहां पर आपको नीचे कलर थीम का भी चेंज करने को मिल जागा जैसे कि मैंने अभी रैड लगा रखा है आप चाहो तो औरेंज परपल ग्रीन ब्लू जो चाहो आप उसको चेंज करके लगा सकते हो बापस आते जाता है जो कि काफी अची बात है उसके लावा फिंगर प्रेंट काफी अच्छे से साफ ऑकर टो हूब जाता है तो क opioids पीड में यह पर लॉक हो जाता है तैप और आождust के बाद आपको अस्थिबीटी देखने को मिल जाती है जिसके अंदर आपको ड्यूल टीमिंग bigger option मिल और इससे ठीक ठाक यहां पर कर रहा है और आइधिंग कि यहां पर पूरा सही से यह option वक करता हुआ आपको नहीं मलता है उसके लावा रिमूब अनिमेशन का option भी मिल जाएगा digital well-being भी मिल जाता है इसके अंदर जो कि torch को भी on कर सकते हो यानि मैं आप पे lock रखा है तो आप देख सकते हो torch भी आपकी यहाँ पर यह on हो गई है तो यह भी option आपको मिल जाता है वेग device का control layout और आपको यहाँ पर अगर navigation बदन को invert करना है तो वह भी आप यहाँ पर कर सकते हो दोनों का option आपको इसके अंदर मिल जाता है उसके लाबा स्टेटेस बार में भी आपका स्टेस बार नीचे नहीं आएगा इसका भी option आपको इसमें मिल जाता है सही साथ क्विक पूल डाउन भी आप यहाँ पर on क स्टेट का भी option देखने को मिल जाता है जो की MIUI का option है कि three fingers को swipe करो और आपका यहाँ पर यहाँ पर सेफ हो जाता है जो कि काफी अच्छे से इस टाइम बाग कर रहा है तो डवलपर option है इसमें कुछ नहीं आपको खास फीचर नहीं देखने को मिलता है तो यह चीज मैंने आपको पहले ही बता दी उसके लाबा यहाँ पर about setting में चलके आपको दिखा दूं तो बाता हैं और मिलता है ganze अब बात कर देतहं हैं यहां पर बैटरी बैटकिप की तो उससे पहले आपपको दिखा देता हूं कि आपको किस तरीके से PUBG के यहां पड़ेशिक्स कैसे मिल जाते हूं किस तरीके से आप shelf करता है क्योंकि बहुत सा effects får ng जो ए कि आप जो भी का रिवि अच्छी बात है उसके लाव आप यहां पर नोटिस कर बाऊगे नौच में आपको यहां पर चलते हुए मिल जाता है जो कि आप यहां पर देख पाऊगे नौच में आपको यहां पर वक करता हूँ तो फिलाल यहां पर थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है नेटवर्क के साथ त साथ से आपको बता रहा हूँ तो हीटिंग इशू आपको नहीं मिलेगा और पब जी काफी स्मूद आपको वर्क करता हुआ मिल जाएगा अगर आपको स्टेबल रोम में कुछ दिक्कत आ रही थी तो आप इसको जरूर से ट्राइ कर सकते हो लेकिन उससे पहले यहां पर आ 18% पर आया है और स्क्रीन ओन टाइम अगर आपको मैं दिखा दूं किता रहा है तो स्क्रीन ओन टाइम सिफ 4 घंटे का आपको देखने को मिला है यानि यार बैटरी वैकप बहुत जादा बेकार आपको इसके अंदर देखने को मिलता है पिक्सल एक्स्पिरेंस रोम में इस जो कि बागी सब नहीं रहती है तो ये चीज काफी अच्छी रहती है हाला कि हो सकते है नेक्स अब्डेट में इसको फिक्स कर दिया जाए बैटरी बैकप को उसके लावा इसमें कोई और प्रॉब्लम तो मुझे या पर देखने के लिए नहीं मिली बैटरी बैकप के बैटरी बहुत जल्दी हाँ पर ड्रॉप हुई है जो कि बहुत ही बेकार बात है तो आप देख सकते हो 14 आर्स लेफ्ट है तीन देन में से आप देखोगे कि दो गंटा 16 गंटा टू डेज 16 आर्स यहां पर तो सिंपल ऐसे ही फोन आइडल रखा रहा था उसके लावा चार पड़ेगा तो वह चीज भी आप यहां पर उसको एक्सिस कर सकते हो और कोई प्रॉब्लम नहीं है बात कलने कैमरा की तो कैमरा आपको सिंपल इसके अंदर देखने को मिलता है अगर आप गूगल कैमरा चाहते हो तो मैं उसका लिंक आपको नीचर डिस्क्रिप्शन और यूज कर पाओगे आप गूगल कैमरा को भी बिना किसी प्रॉब्लम के तो वह चीज भी अच्छी यहां पर वर्क करती है और गूगल कैमरा भी आपको वर्क करता हूँ इसके अंदर मिल जाता है जो कि बैटर चुआज है आप गूगल कैमरा को यूज करो तो ज्यादा बैटर आप रहता है कॉलिंग मैंने बताया आपको परफेक्ट ली वर्क कर रहा है उसके लावा सब चीज आपको यहां पर परफेक्टली वर्क करती हुए मिल जाएगी अबात करने इसको फ्लैश कैसे करना है तो सेंच प्रोसिस से जैसे मैंने पुराने आपको प्रोसिस म पिक्सल एक्पिरियंस रोम की जो डाउनलोड करने वाली फाइल है उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है तो आपको पिक्सल एक्पिरियंस रोम डाउनलोड करके अपने फोन के अंदर सेफ रखना है तब ही आप यहां पे कर पाओगे एक चीज दिहां आपको प्रके और बॉक्षवरी में आउगे तो हमको वाइप में जाना में इडवान्स एक डेटा और इंटरनल को छोड़के शिस्टम को सबको यहां पे वाइप कर देना है मैं नहीं कर रहा हूं क्योंकि मेरे में अरभी इंस्टॉल है उसके लाभ फिर फिर जाएंगे य इसलिए वो मैं करके आपको नहीं दिखा रहा हूं उसके बाद simply आपका फोन आपको बूट में हो जाएगा अगर बूट हो जाता है तो काफी अची बात है मैंने का अगर क्योंकि यह प्रॉब्लम बहुत ज्यादा लोगों के साथ फेश हो रही है Redmi Note 7 के अंदर उसके लिए मै आपको पहले ही का था data backup बना के रखिएगा क्योंकि अगर आपका फोन बूट लूप में फस जाता है चिंदा करने की बात नहीं है आपको simply यह जो आपको पावर डाउन की और आपको वॉल्यूम डाउन की और पावर की मिलती है दोनों को एक साथ प्रेस करना है और आपको फासबूट मोड में चला जाना है फासबूट मोड में जैसे ही आप चले जाओगे तो उससे बाद आपको अपने computer में connect करना है और आपको एक command यहाँ पर flash करनी है fastboot-w करके आपको यहाँ पर command देनी है जिससे आपका पूरा user data रिलीट हो जाएगा लेकिन मुझे एक interesting चीज अभी वीडियो के खतम होने के बात पता चली अगर आपको अपने screen पर देख रही है कि यहाँ पे pixel experience room में Redmi Note 7 के अंदर wifi and hotspot दोनों एक साथ यहाँ पर चलता हूँ आपको मिल रहा है यार कसम से कता ही कता ही कता ही जहर चीज है और मुझे बहुत ही इंटरेंस अभी तुरन दिखा मैं फाइल जब ट्रांसफर कर रहा था तो इसलिए आपको यह वीडियो के end में देखने को मिल रहा है और I think title और thumbnail में भी आपको यह देखने को मिल जाएगा तो अगर आप इसको डून रहे थे वीडियो को बीच में तो सौरी यार end में यहा आया कहां पर लगाऊंगा तो इसलिए यहां पर अभी आपको यह देखने को मिल रहा है तो I hope अगर आपने देखा एंट तक तो you are a lucky customer, lucky user, lucky viewer और अगर वीडियो पसंद आई तो like, share ज़रूर कर देना, okay?